नमस्कार दोस्तों, तो हम लोगों ने पिछले क्लास में एग्रोनॉमीज के एग्रोनॉमी के कुछ क्वेश्चंस किए थे। तो चलिए आज हम लोग उसके आगे का पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो आज हमारा पहला क्वेश्चन है Stevenson screen is related to. तो स्टेवेंसन स्क्रीन है दोस्तों, वो किससे रिलेटेड है? तो वो होगा एग्रोमेट्रोलॉजी। अब स्टेवेंसन स्क्रीन क्या होता है? तो दोस्तों ये एक आप शेल्टर मान लो, जैसे अगर मान लिया जाए कोई एग्रोमेट्रोलॉजिकल इंस्ट्रूमेंट है तो उसको ये प्रोटेक्ट करता है डायरेक्ट हीट रेडिएशन से। तो ये होता क्या है, वुड का बना होता है जनरली, और ये शेल्टर का काम करता है। पर्टिकुलरली जो थर्मामीटर है दोस्तों उसमें बहुत ही इफेक्टिव रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है botanical name of savanna grass is, तो इसका दोस्तों हो जाएगा लेसिनस सिंडिकस, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है R M O forty is a variety of, तो आर एम ओ फोर्टी जो है किसका वेराइटी है? ये है मोथविन का वेराइटी। अब इसमें पूछ रहा है amongst oil cakes the highest nitrogen content, तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट नाइट्रोजन कंटेंट किसमें होता है दोस्तों? वो होता है ग्राउंड नट केक में। The term evergreen revolution has been given by, तो एवरग्रीन रेवोल्यूशन किसके द्वारा दिया गया है ये आपको पता ही होगा, एम एस स्वामीनाथन। अगला क्वेश्चन है maximum residual acidity is associate with the continuous soil application of, तो इसका हो जाएगा ammonium sulphate. The quantity of S S P 16% phosphorus oxide required for application to 1 acre of rice field at a dose of 60 kg phosphorus oxide per hectare is, तो इसका आंसर हो जाएगा 150 kg। नेक्स्ट है the most important potential contaminated contaminant of food produced on sewage sludge amended soil is, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कैडमियम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। Which one of the following nutrients is constituted of cell wall in the plants, तो इस सब में से कौन सा न्यूट्रिएंट है जो कंस्टिट्यूएंट है सेल वॉल का प्लांट में? तो ये है कैल्शियम। उसके बाद है which of the following phyto hormone is involve in nutrient mobilization, तो न्यूट्रिएंट मोबिलाइजेशन में ये सब कौन सा हार्मोन शामिल है? तो ये है ऑक्सिन। नेक्स्ट है heavy applications of potassium fertilizers often lead to reduce absorption of magnesium and calcium, boron and magnesium, nitrogen and phosphorus, zinc and copper. तो इसका आंसर हो जाएगा जिंक एंड कॉपर। नेक्स्ट है if a plant show extensive interveinal chlorosis of the older leaves and late this reaches the younger leaves the symptom is due to lack of, तो इसमें कौन लैक ऑफ क्या होगा, कमी क्या चीज़ का हो जाएगा? इसमें कमी हो जाएगा मैग्नीशियम का।
अगला क्वेश्चन है फिनाइल मर्क्यूरिक एसीटेट, जिसको हम लोग पीएमए शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, is a chemical used in agriculture crops in order to, तो इसका हम लोग पहले भी आपको याद होगा तो डिस्कस कर चुके हैं, ट्रांसपिरेशन को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। उसके बाद है water requirement includes the losses due to, तो इसका क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा C, consumption use water required for special operations and other economically economically unavoidable losses of water. अगला क्वेश्चन है हम लोग का, अगला दोस्तों क्वेश्चन है if on a twenty acre farm crops are raised on fifty acres in rabi, fifty acres in kharif and twenty acres in zaid in a year, what shall be the cropping intensity. तो दो, दोस्तों इसका आप कैसे बना सकते हो, जैसे इसका मान लो ट्वेंटी है, twenty plus twenty, twenty acre farm है दोस्तों इसका, तो ट्वेंटी एकड़ इसका फार्म है टोटल, उसमें कितने सीजन एक वो किए जा रहे हैं टोटल फिफ्टीन क्रॉप्स उन्होंने या fifteen plus fifteen plus twenty. तो आप इसमें क्या करो, fifty plus fifty plus twenty को ऐड कर दो, उसको ट्वेंटी से डिवाइड कर दो, इंटू हंड्रेड कर दो, तो आपका आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, इसका आंसर आएगा सी, टू फिफ्टी परसेंट। इसमें करना क्या मैं फिर से आपको बताता हूँ। ट्वेंटी एकड़ टोटल कल्टिवेबल एरिया है, टोटल लैंड जिसमें हम लोग कल्टिवेशन कर सकते हैं, लेकिन कितना कल्टिवेट किया गया, fifty acre in rabi, fifty acre in kharif and twenty acre in zaid. तो फिफ्टीन प्लस फिफ्टी कितना हो गया, थर्टी, थर्टी प्लस ट्वेंटी कितना हो गया, फिफ्टी, और फिफ्टी बाई ट्वेंटी से डिवाइड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव हो गया, टू पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड तो कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी परसेंट। अब आगे चलते हैं हम लोग, which one of the following pairs is not correctly matched. ये सब में से कौन सा पेयर करेक्टली मैच्ड नहीं है। Bajra TIF twenty three D two A, B maize T cytoplasm, C wheat R S T one R S T two, D rice Norin. तो इसका आंसर हो जाएगा राइस नोरिन। नोरिन किसका है, नोरिन वीट का है, जहाँ तक आपको याद होगा। Next question, which of the following disease does not include floral abnormalities. तो ये सब में से कौन सा डिजीज है जो फ्लोरल एबनॉर्मलिटीज नहीं कॉज करता है। तो downy mildew of mustard, green ear of bajra, white rust of cruciferous, none of these. तो इसमें क्या हो जाएगा, डाउनी मिल्डो ऑफ मस्टर्ड। आगे देखते हैं हम लोग, which one of the following pairs is not correctly matched. Paddy gall fly, silver leaf, rice bug, repugnant smell, rice stem borer, black ears, rice zigzag leaf hopper, orange leaf. तो इसमें क्या हो जाएगा, option C rice stem borer, black ears.
अब आगे देखते हैं हम लोग, which one of the following disease of pigeon peas transmitted by eriophyid mite. तो ये सब में से कौन सा होता है? ये सब में से आंसर हम लोग का हो जाएगा स्टेरिलिटी मोजाइक, आंसर डी हो जाएगा राइट आंसर। और हम लोग आगे अब क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following was introduced in the country to eradicate prickly pear. तो इस सब में से किसको लाया गया था? इसमें लाया गया था ऑप्शन बी डैक्टिलोपियस टोमेंटो, टोमेंटिसिस, टोमेंटोसस। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पाइथेनियम हाइस्टेरोफोनिस फोरस, यहाँ पे थोड़ा सा वो है, फोरस ही होगा, कांग्रेस ग्रास जिसको हम लोग बोलते हैं, कैन बी कंट्रोल्ड बाय, तो इसका आंसर हो जाएगा option C Zygogramma bilocarata. Next question है, which one of the following microbial agents is being commercially exploited as a biocontrol agent. तो ये सब में से इसका आंसर क्या हो जाएगा? ट्राइकोडर्मा वेडिए, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन हम लोग का, which one of the following cause more wastage of herbicide by drift, high volume sprayer, ultra low volume sprayer, hand sprayer, low volume sprayer. तो इसका क्या हो जाएगा? Ultra low volume sprayer. अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Application of organic material with C N, C N ratio, C dot N ratio under wide ratio wider than twenty to thirty point one leads to dash of soil. इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा immobilisation. For sugar, sugar cane nitrogen fertilizer application has to be completed within dash days after planting for better sugar content in juice. तो कितने दिन के अंदर कर देना चाहिए? तो ये सिक्सटी डेज। नेक्स्ट है, postponing of first irrigation to forty to forty five days after sowing is always preferable for cotton crop to A promote sympodial branches, B prevent excessive vegetative growth, C promote early flowering, D promote monopo-, monopodial branches. तो इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? इसमें क्या बोला है? Postponing of first irrigation to forty to forty five days after sowing is always preferable for prevent excessive vegetative growth. Next question है हम लोग का, in fun-, in functional allelopathy toxic substances are released as such from the plant. A pre-, precursor is released which is converted into active substance by some microorganism. There is no question of release of any toxic substance. Release of nitrogen from nodule of legume take place. तो इसका आंसर हो जाएगा B, a precursor is released which is converted into active substance by some microorganism. Allelopathy में यही होता है दोस्तों कि एक सेम टाइप का मान लीजिए दो प्लांट अगर, लगा हुआ है तो उस सब में से कोई एक प्लांट रहेगा जो कुछ निगेटिव और पॉजिटिव इफेक्ट डालेगा दूसरे प्लांट पे, जिससे जैसे कि वो केमिकल कुछ वैसा प्रोड्यूस करेगा जो इफेक्ट करेगा। Next question, water harvesting is defined as application of water at the time of harvesting crops like colocasia, tapioca and yam, tapioca and yam. B. Harvesting deep water from soil by humping device, pumping devices. C. Unit of water applied to crops, collecting the excess runoff from rain on the farm in ponds and utilizing later, later for agriculture. तो इसमें सबसे अच्छा देखो आप बेस्ट आप खुद देखो तो सब बहुत पॉजिटिव कौन सा स्टेटमेंट लग रहा है, ऑप्शन डी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following operations is associated with process of nipping in gram, treating the seed with rhizobium culture, trying the branches to avoid lodging, picking green leaves for vegetable purpose, plucking the apical bud to promote branches. तो इसका आंसर हो जाएगा option D, plucking the apical buds to promote, promote branches. अब देखते हो कि अगर कोई ग्राम है तो उसमें जो ऊपर वाला एपिकल बड है, अगर मान लीजिए न्यूट्रिएंट सीधे ऊपर जा रहा है, अब हम लोग क्या करेंगे, उसको हटा देंगे, तोड़ देंगे, जिसको बोलते हैं हम लोग निपिंग। तो उससे क्या होगा कि जो वेजिटेटिव अदर वेजिटेटिव पार्ट है उसमें न्यूट्रिएंट्स इजिली फ्लो करेगा। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is the best example of catch crop, linseed, mustard, तोरिया, ग्राउंडनट। तो इस सब में क्या हो जाएगा, तोरिया, ग्राउंडनट। एग्जाम अगला क्वेश्चन है, which one of the following is relay cropping system, maize, mustard, pearl millet, cowpea, maize, potato, wheat, wheat, green gram. उसके बाद अगला कौन सा क्वेश्चन है, अगला है black gram, wheat, green gram, pearl millet, mustard, green gram. तो इसमें दोस्तों आंसर हो जाएगा option B, wheat, maize, wheat, green gram. इसमें क्या हो जाएगा, wheat, maize, wheat, green gram. अब चलिए हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन अगर थोड़ा बहुत कटा हुआ तो इसलिए मैं अच्छे से पढ़ दे रहा हूँ। Temporal, temporal complementary in intercropping results from the growth pattern of the growth pattern of the components crop differing, differing in time. Option B है the growth pat-, the growth pattern of the components crops differentiating, differencing in height. पहला था टाइम और दूसरा है हाइट और तीसरा है डिफरेंस इन यील्ड और चौथा क्या है difference in cost of cultivation. तो इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, डिफरेंस इन टाइम। नेक्स्ट है in dwarf wheat sowing depth is sowing depth is related to, तो इसमें क्या हो जाएगा लेंथ ऑफ कोलियोप्टाइल। नेक्स्ट है The cohesiveness and tenderness cooked rice depend largely on, इसमें क्या है, कोहेसिवनेस और टेंडरनेस जो है राइस का, कुक्ड राइस का, वो किस पर डिपेंड करता है? तो इसमें डिपेंड करता है the proportion of amylose, amylose और एमिलोपेक्टिन, जो उसमें एमिलोज और एमिलो, एमिलोपेक्टिन होता है उस पर डिपेंड करता है उसका टेंडरनेस और कोहेसिवनेस। अगला सवाल है, the concept, concept of Q, Q by I relationship was developed by, यहाँ क्यू बाय आई है, यहाँ सही से अब मिसप्रिंट है इसलिए क्यू बाय आई है, क्यू बाय आई। तो ये किसके द्वारा किया गया था? तो बेकेट। अगला क्वेश्चन है, which one of the following pair is, pair is not correctly match, not is not है, नॉट कटा हुआ इसलिए बता रहा हूँ, पेयर नॉट करेक्टली मैच। अब मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ पेयर क्या क्या हर्बिसाइड ग्रुप है और उसका कॉमन नेम है। इसका है phenoxy acids two four five T, urea, isoproturon, acetamiprid, butachlor और कार्बामेट्स डायनोसेप। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कार्बामेट्स डायनोसेप। अब चलिए हम लोग आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। The possible limitation in the effective uses of azolla are less availability of water, low survival rate during summer, problem of transportation, all of the above. The possible limitation in the effective uses of azolla, तो, तो इसमें दोस्तों सारा हो जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन का problem, low survival rate during summer, less availability of water. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The origin place of tomato is, तो टोमेटो का ओरिजिन प्लेस कहाँ है? टोमेटो का ओरिजिन प्लेस है साउथ अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following pairs is not correctly matched? Cotton, cotton August September, sugar cane July August, lentil July August, soybean June July. तो इसमें हो जाएगा लेंटिन जुल-, जुलाई अगस्त। नेक्स्ट है soybean is originated in India, China, tropical America, Japan. तो ये कहाँ हुआ था? चाइना में। At field capacity the value of P F is, at field capacity the value of P F क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा 2.5। नेक्स्ट है at permanent wilting point the P F value is, तो परमानेंट विल्टिंग पॉइंट पे पी एफ वैल्यू क्या हो जाएगा? 4.2%। अब देखिए यहाँ पे एक न्यूमेरिकल है, the pore space in a soil having a bulk density of 1.16 M G, density of 2.26 M G is ए ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा twenty six point two, option B forty four point two, option C fifty five point seven, option D eighty one point seven. देखिए इसका एक फॉर्मूला है, आप इसमें क्या करेंगे मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे जैसे है परसेंटेज ऑफ पोर स्पेस, तो पोर स्पेस का क्या हो जाएगा, आप वन माइनस आप यहाँ पे bulk density by particle density into hundred कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो इसका आपको करना क्या है, फिर से मैं बता रहा हूँ, परसेंटेज निकालना है तो one minus bulk density by particle density, तो यहाँ मतलब वन माइनस आप कितना कर दोगे, वन माइनस कर दोगे आप one point one six divided by आप कर दोगे टू पॉइंट सिक्स टू और जितना आएगा इंटू हंड्रेड कर दोगे तो आंसर इसका आ जाएगा कितना आपका फिफ्टी फाइव पॉइंट सेवन। एक बार आप ट्राई जरूर करना। नेक्स्ट है among the following the set of essential nutrients elements which are absorbed at anions by plant is, तो ये सब में से कौन हो जाएगा, हो जाएगा option D bro bro boron chloride molybdenum phosphorus sulphur. Next question है fertiliser which supplies three essential plant nutrient is, तो इसका क्या हो जाएगा S S P. S S P क्या है, सिंगल सुपर सल्फेट। नेक्स्ट है F chelate suitable for application to crops grown on acid soil is, तो इसका क्या हो जाएगा F E H E D T A. अगला क्वेश्चन है which one of the following fertilisers contain water soluble water soluble P phosphorus, तो इसका क्या हो जाएगा बोथ ए एंड बी। अगला क्वेश्चन है stem nodulation occurs in green manure crop of, तो स्टेम नोडुलेशन है वो ग्रीन मैन्योर क्रॉप में अकर होता है, तो वो होता है डी एस्चोमेनम अफ्रास्पेरा। अगला क्वेश्चन है hybrid rice for commercial production was first developed in, तो कहाँ हुआ था, तो ये हुआ था चाइना। अगला क्वेश्चन है हमारा in tobacco the basic aim of aim of topping and de suckering suckering is to reduce the plant height, encourage branching, divert energy and nutrients from flower head to leaves, protect the plant against lodging. तो देखिए इसमें हम लोग एक निपिंग किए थे, उसमें भी हम लोग का मेन था वेजिटेटिव पार्ट की तरफ न्यूट्रिएंट्स का ट्रांसफर करना। यहाँ भी हम लोग टॉपिंग कर रहे हैं, तो यहाँ भी वही मकसद होगा हमारा, divert energy and nutrients from flower heads to leaf. तो दोस्तों आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं, इसके आगे हम लोग और क्वेश्चंस करेंगे। तब तक पढ़ते रहिए, खुश रहिए, जय हिंद।